अगर हम धनिया को बहुत अच्छे से सेकते हैं तो इसमें खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और ये खाने में भी बहुत स्वाद लगता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे धनिया की पंजीरी। यह पंजीरी जन्माष्टमी फेस्टिवल पर बनाई जाती है। यह फलाहारी होती है। इसे आप किसी भी व्रत में बना सकते हैं। यह कृष्ण जी को भोग के रूप में चढ़ाई जाती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं धनिए की पंजीरी बनाना। पंजीरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप बारीक पिसा हुआ धनिया लिया है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ और इसको बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। घी को गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो गया है। अब मैं सबसे पहले इसमें यहाँ पर डालूंगी आठ दस बादाम और साथ में आठ दस काजू। इसको हम मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से इसमें कच्चेपन का टेस्ट नहीं आता है और ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरह से चलाते हुए थोड़ा सा इसको हम रोस्ट करेंगे। ये देखिए काजू बादाम अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। काजू का एक कलर चेंज हो गया है। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेते हैं। काजू बादाम मैंने निकाल लिए हैं। अब इसी घी में हम डालेंगे किशमिश। ये मैंने थोड़ी सी किशमिश ली है। किशमिश बहुत जल्दी भुन जाती है, इसलिए इसको हम डाल के बस थोड़ा सा हिला के हमें फटाफट निकाल लेना है। ये देखिए ये फूल गई है। बस अब हम इनको निकाल लेंगे। अब इसी घी में हम डालेंगे धनिया पाउडर। घी हमारा पहले से गर्म है, उसी में हमें धनिया पाउडर डालना है। ये मैंने एक कप धनिया पाउडर लिया है। इसको हमें लगातार चलाते हुए भुनना है जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए और इसमें एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। ये धनिया थोड़ा थोड़ा भुन गया है। ये देखिए थोड़ा बहुत इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब साथ में ही इसमें मैं डालूंगी वन फोर्थ कप नारियल पाउडर। इसको भी इसके साथ ही हम भुनेंगे। धनिया पाउडर और नारियल का बुरा अच्छे से भुन गया है। इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के लिए या तो आप इसको दो तीन मिनट लगातार चलाइए, तब आप इसको छोड़िएगा, या इसको दूसरे बाउल में आप निकाल लीजिए, क्योंकि अभी कढ़ाई गर्म है। अगर हम इसी में छोड़ेंगे तो ये जल जाएगा। इसको मैंने बाउल में निकाल लिया है। अभी हम इसको लगभग दस मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा होता है, हमने जो काजू बादाम रोस्ट किए थे उसको हम पीस लेते हैं।
इसको हमें ज़्यादा बारीक चूरा नहीं करना है, बस थोड़ा थोड़ा दरदरा सा ही इसको पीसना है। ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी Dry फ्रूट्स और साथ में मिलाएंगे हाफ कप पाउडर्ड शुगर। अगर आपके पास पाउडर्ड शुगर ना हो तो चीनी को मिक्सी में चलाकर आप पाउडर बना लीजिए। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। धनिया की पंजीरी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अगर हम धनिया को बहुत अच्छे से सेकते हैं तो इसमें खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और ये खाने में भी बहुत स्वाद लगता है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.